सब्सक्राइब कीजीए मेरे स्मार्ट नेटिंग यूट्टूब चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजीए मेरी लेटेस्ट विडियो पाने के लिए क्योंकि बिलकुल फ्री में है है कि हेलो फ्रेंड्स स्मार्ट निटिंग चैनल में आपका बहुत बहुत सबागत है चलिए फ्रेंड्स यह हमने कल यह एक फ्रोक बनाई थी इसकी बाजू कैसे बनानी है वह मैं आज आपको बताऊंगी यह बाजू और कालर जो है दोनों की वीडियो में आज बनाऊंगी कोलर बाज में कैसे बनती है इसकी तो आईए देखते हैं यहां से यह तक 50 50 stitches लेने और 6 जो है हमारे पास जो है वो बॉर्डर वाले आएंगे अब देखिए 56 जो है stitches हमने लेने हैं 50 stitch तो हमने ये वाले लेने और 6 stitches जो है हमने बॉर्डर के लेने हैं अब एक स्लाई सीधी करके और दूसरी स्लाई में हमने यहां से कैसे बनाना है बाकी सारे फंतों को सीधे बनाना है ये 6 जो stitches हैं वो हमने बॉर्डर के शोड़ने हैं 6 जो है बॉर्डर के शोड़ करके देखिए 1 2 3 6 शोड़ करके अब 10 stitches और शोड़ने हैं 1 2 3 4 5 10 stitches और शोड़ करके यही से बापस जाएंगे हम यही से बापस जाना है और सारी स्लाई हमने सीधी बनानी है मतलब की टोटल हमने 16 स्टिच जहां से शोड़ने है देखिए जहां पे 16 स्टिच चोड़के यह पूरी स्लाई बनाई अब इसके बाद यह वाली स्लाई में हम जे स्लाई में हम 10 स्टिच और यहां से शोड़ेंगे तो बापकी स्टिच हमारे यहां पे बनेंगे 16 प्लस 10 स्टिच हमने और शोड़ने है बापकी सर्वी को यहां तक फिर से बनाना है एक स्लाई ऐसे और एक स्लाई मुड़कर के अब देखिए 10 हमने और शोड़ दिये मतलब कि सबसे पहले हमने 10 स्टिच जहां पे शोड़े बॉर्डर को छोड़ करके 10 स्टिच शोड़े 40 स्टिच बुने अब हमने 10 स्टिच बुने और शोड़े अब 30 बुनेंगे फिर 10 स्टिच और बुनेंगे फिर 20 बुनेंगे ऐसे ही लास्ट में हमारा ऐसे बनेगा, यह ऐसे बनेगा, अब पूरी सलाई हमने यहां से लेके यहां तक पूरे फंदों को हमें सीधा बनाना है, इन पूरे फंदों को हमें ऐसे सीधा बनाना है, अभी कोई फंदा ने शोड़ना है, दस दस करके हमने सारे फंदों को कवर किया है, तो अभी हमें पूरी स्लाई जो है ऐसे सीधी बनानी है और यहां से हमें ये दूसरा color जो है हम add करेंगे border के रूप में border के हम six फंदे जो हैं इसी color से बनाते हैं जैसे ये बना है वैसे ही हम यहां से border का यहां पे अटेच करेंगे color देखिए यहां से कलर जोइंट करने के बाद हम क्या करेंगे शेस जो स्टिच है हमारे इसी कलर के आएंगे देखिए वन टू थ्री शेक स्टिच बनाने के बाद बाकी सारे हमारे इस कलर से बनेंगे लास्ट तक लास्ट में हमें एक फंदा यहां पर बढ़ाना है अब एक एक फंदा यहां पर बढ़ाते हो जाएंगे जब तक हमारे पास 65 फंदे हो जाएंगे हमें बहां तक बनाना है, जहां तक हमारी जो फ्रोग का howl है, वहां तक हमारी जो है, वह पूरी नहीं हो जाती, इसकी cutting, वहां तक हमने बनाना है, आप inches के हिसाब से, देखिए, जहां से आप inches के हिसाब से नाप लीजी, कि कितनी आपके cutting है आप उतना ही इसको बिनाएंगे जो बाजु की हमारी अपुतना इसे बिनाएंगे में एक एक फंदा हमने यहां से बढ़ाते को जाना है लाज शुरू से लेकर यहा तक बीच तक और यहां से मैं आगे बताती हूं कैसे बनाना है यह पूरी स्लाई में यहां तक कर लेती हूं अब देखी यहां पे हमें एक स्टिच जो है बढ़ाना है वो कैसे बढ़ाना है देखी यह बाला शोड़ करके यहां से उठाना है और यहां पे लाकर के इसको बुन लेना है ऐसे ही करते हुए हम यहां से इस बाली साइड से एक एक स्टिच हमने बढ़ाते हुए जाना है और इसे ही करते हुए हमने यह देखे यह देखे यह देखे सबसे पहले हमने बारा फंदे बनाए है उसके बाद शीह फंदे बनाई हैं उसके बाद फिर से 12 उसके बाद फिर से 6 ऐसे ही करते हुए इदर से हमने इसी बनाना है और इस सावाली साइट से हमने एक एक फंदा बढ़ाते हुए जाना है जब तक कि हमारी जो आम होल की कटिंग जो है उसकी लंबाई पूरी नहीं हो जाती तब तक हमने ऐसे ही बनाना है यहां से देखिए इस दागे को हमने क्रोस करके दूसरे को पीशे लेके जाना है और इस से ये शेदफंदे जो है वो बना लेनी है देखिए अब हमारी यहां पे शेदफंदे थे अब हमारी यहां पे बारा फंदे आएंगे शेदफंदे हमारी जे और बारा जे अठारा फंदे टोटल यहां पे ग्रीन के होंगे देखिए बारा फंदे होगे अब हमें लास्ट में से एक फंदा इसको धाग़े को आगे करके लास्ट में से एक फंदा ऐसे लेना है उसको ऐसे रैप करके पीशे की तरफ जा करके इस फंदे को इसी सलाई में लेंगे बापस और धागा पीशे करके इन 12 स्टिचे को हम ऐसे ही सीधा बनाएंगे ऐसे ही करते हुए हमने एक बार 12 और दूसरी बार 6 लेने हैं ग्रीन के मतलब कि बॉर्डर वाले 6 फंदों को शोड़ करके एक बार 12 और दूसरी बार 6 फंदे बनाने हैं और इस बारी साइट से हमें एक एक स्टिच बढ़ाते हुए जाना है 65 स्टिचे होने तक देखी जहां तक हमने बढ़ाया है यहां पर हमारे आकर हो गए 65 स्टिचे जो हैं वो लास्ट में हमारे हुए हैं हमने 50 फंदे यहां से लिए और 65 हमारे 65 फंदे जो हैं यहां पर हो गए अब हमें क्या करना है तीन जा चार सलाइना हमने यहां पर स्ट्रेट बनानी है गटाई जहां पर फंदे बढ़ाने के बाद यहां पर तीन जा चार पांच सलाइना जो है आप अपने इसाफ से देख लीजिए चार पांच सलाइना जो है हम ऐसे ही बनाएंगे ना कोई फंदा गटाना है ना कोई फंदा बढ़ाना है अब देखिए आगे के करना है हमने से ट्रेट लाइन्स बनाने के बाद यहां से हमने एक एक फंदा गटाना शुरू करना है सबसे पहले हमने यहाँ पर यह इतना बनाने के बाद एक एक फंदा करके हमने यहाँ पर बढ़ाया है तो अब हमने यहाँ पर एक एक फंदा करके गटाना है जब तक हमारे पास जो है पचास फंदे ना रह जाएं पचास फंदे रहने तक हमने एक एक फंदा करके गटाना है ऐसे यह देखिए ऐसे गटाना है उन्हाँ आपको बता देती हूँ देखिए तीन फंदे हैं हमारे पास इन दो फंदों का हमने एक बनाना है और एक जो है लास्ट वाला उसे हमने सीधा ही ऐसे बुन लेना है देखी यहां से घटना शुरू हो गया है अब अकी स्लाइब ऐसे ही ड़ेगी हर एक इस स्लाइब में सीधी स्लाइब में आते हुए यहां से एक फंदा हमने कम करना है एक फंदा तो ऐसे ही बनाना है, दो का एक करेंगे, फिर से एक फंदा ऐसे ही बनाना है, दो का एक करेंगे, ऐसे ही करते हुए हम जब हमारे पास 50 stitches रह जाएंगे, तब हमने जो है, जो नीचे बाला portion हमने थोड़ा सा बनाया था, वो हम यहां पे last way आकर भी वैसा ही बनाएं तो पूरी बाजू बनाने के बाद, जब यह portion बनेगा, तब मैं आपको बताती हूँ, कि आगे यह वाला portion हमें आगे कैसे बनाना है, तो जो एक एक फंदा कम करते हुए हमें जाना है, और हमें अपने बाजू की जो shape है, वो बनानी है, देखिए सबसे पहले हमने 50 फंदों से अपनी जो है, वो स्टार्ट की है, पचास फंदों से स्टार्ट करनी है, प्लस हमारे जो है, six stitch जो है, आएंगे बोटर के, अब हमें यहां से दस फंदे छोड़ने हैं, बाकी सारे बुनने हैं, फिर दस छोड़ने हैं, बाकी सारे बुनने हैं, फिर दस छोड़ने हैं, आएगी अब यहां से हमें green color start करना है यह देखिए यह यहां से हमें green color start करना है green color के हम सबसे पहले 12 stitch बनाएंगे उसके बाद हमने यहां से यह बाला color पूरा जाएगा last तक अब जे color जो है यहां पर 18 stitch बनेगे हमारे अब फिर से 12 stitch बनेगी border वाले को साथ में मिला करके ऐसे ही बनाते हुए हम यहां पर जाएंगे तो हमारी जो शेप जो है ऐसे आएगी अब देखे यहां से हमने कैसे बनाना है यह तो हमारा आ गया यहां तक अब यहां से एक एक फंदा बढाते हुए जाएंगे तो हमारा जो है वो शेप हमारी ऐसे आ जाएगी एक-एक फंदा हमने 15 टाइम बढ़ाना है 15 टाइम बढ़ा करके हम 4 सलईया ऐसे ही स्ट्रेट बनाएंगे चार रो हम स्ट्रेट बनाएंगे उसके बाद हमने यहाँ पे गटाना शुरू करना है एक-एक फंदा हम यहाँ से गटाएंगे तो हमारी जो बाजू है ऐसे इसकी श अब यहां तक मैं गटा लेती हूँ तो आगे आपको यह बाला पॉर्शन है जो बना के वो बताऊंगे देखिए यह हमारा सारा जो है जो कटिंग है हमारी कंप्लीट हो चुगी है अब यह बाला पॉर्शन हमें बनाना है तो देखिए लास्ट में हम जहां से इस दागे को वटा देंगे यहां से और यह पूरी सलाई हम इसके साथ सीधी बनाएंगे इसी बूल के साथ हमने यह पूरी सलाई सीधी बनानी है और इस वाले कलर के दागे को हम यहां से वटाएंगे अब इसी कलर से हमारा जो है वो सारा बनेगा अब देखिए यह सलाई में पूरी यहां से यहां तक सीधी कर लूगी पूरी सलाई हमने यहां से सीधी करनी है अब देखिए दूसरी एक सलाई हमने सीधी की है और उसके बाद दूसरी सलाई में हमने यहां से जैसे हमने जहां से कटाई है 1, 2, 3, 6 फंदे तो हमें ये वाले शोड़ने है 6 फंदे हमने ये वाले शोड़ने है और 10 स्टिचिज हमने 10 फंदे हमने और यहां से शोड़ने है 1, 2, 3, 4, 5, 10 स्टिच हमने यहां से शोड़ने है और 40 स्टिच हमने बनाने है केबल 40 स्टिच हमने यहां से सीधे सीधे बनाने हैं और 16 स्टिच हमने यह बोडर केशे और 10 स्टिच हमने यहां से 16 स्टिच हमने यहां से छोड़ देने हैं 40 स्टिच हमने यहां से बना लेने हैं अब देखिए 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 हम 10 स्टिच जहां पर शोड़ेंगे 10 स्टिच जहां पर शोड़ने के बाद देखे धागे को आगे करना इस फंदे को लास्ट वाले को रैप करेंगे और यहीं से बापस जाएंगे यहीं से बापस जाएंगे और सभी फंदों को हम सीधा सीधा भूनते हुए कम्पलीट अभी सभी फंदे यहां तक हमने बनाने हैं सीधा सीधा बुनते हुए हमने यह सारे फंदों को बुनके कंप्लीट करना है तेखिए यहां पर हम अब 30 फंदे बुनेंगे और यहां पर हम 20 फंदे शोड़ेंगे ऐसे ही करते हुए 10-10 फंदे शोड़ते हुए जाना है और हमारे जब तक हमारे पास जहां पर 10 फंदे रह जाएंगे तो पूरी हमारी जो सलाई है यहां से लेके जहां तक एक सलाई हमारी सीधी बनेगी जहां से जहां तक इसी कलर से तो दस दस स्टिच छोड़ते हुए हमने ये वाला अपना portion complete करना है जैसे ये वाला बना है वैसे ही हमारा इस तरफ भी बन जाएगा देखे लास्ट वाली जो सलाही है सभी फंदों को बुनते हुए हमारी जो है complete हो गई अब हमने क्या करना है यहां से फंदों को बंद करना है देखे जैसे भी आप फंदे बंद करते हैं वैसे आप कीजिए दो का एक किया फिर से दो का एक फिर से दो का एक ऐसे ही करते हैं जैसे आप फंदे बंद करते हैं वैसे ही आप सभी फंदों को बंद कर लीजिए तो हमार जो बाजू है वो complete हो जाएगी इसके बाद इस बाजू की इसलाई करेंगे और अपनी जो है फ्रोक के साथ हम अटेच कर देंगे इसको देखिए यह होगी हमारी बाजू की यहां से complete cutting और यह वाझ गई हमारी यहां से बाज़ो तो आप भी ऐसे बना लीजिए बाज़ो और यहां से इसकी सलाई होगी और यहां से इसमें यहां पर यह सिलेगी अब मैं यहां से सलाई करके फिर आपको दिखाती हूँ कि आगे कैसे बनानी है यहां से सलाई करके और इसको इसके साथ अटेच करके मैं आपको फिर दिखाती हूँ कि जो फ्रोक है कैसे बनी है आगे मैं आपको कॉलर बना करके दिखाऊंगी देखिए ये बाज में जो है वो सिलकी अब रेडी हो चुकी है देखिए ऐसे देखेगी ये एक बात मैं आपको और बता दूँ जैसे हमने यहां से कंदों में 10 जा 12 फंदे जैसे बंद किये हैं बाद में उसके कटिंग की है आप अगर बड़े के लिए बना रही हैं एक साल क के लिए वैसे तो जे शे 7 महिने के बच्चे के लिए बहुत असानी से आ जाएगी थोड़ा सा यहां से प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन अगर आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो यहां से फंदे जब हम पहले बंद करते हैं जैसे 10 जा 12 फंदे हमने बंद किये हैं तो उन साल के दो साल के बेबी के लिए तो अच्छे से आ जाएगी बस यही ध्यान रखना है कि यहां से जो कटिंग करनी है आप कंदों की आर्म होल की जो कटिंग करते हैं उसमें आप ध्यान रखना कि ज़्यादा फंदे हमने गटाने हैं बाकी लंबाई की बात है यहां से आप क सटिपलाई करेंगे तो जतने बी आएगा फिगर आपका उतने फंद यहां बात होगी अब यहां से हम कॉलर के लिए फंद बना रहे हैं आप चाहें तो इसमें गोल गला भी बना सकते हैं लेकिन मैं कॉलर बना रहे हूं देखें कम से कम भी हमें 65 फंदे जहां से उठाने है 65 जा 60 फंदे हमने उठाने है तो अब देखती हूँ कि कितने हमें हमारे फंदे होते है यहां से स्टार्ट करना है हमें देखें कॉलर बना रहे हैं तो हम यहां से स्टार्ट करेंगे से क्योंकि हमारा कॉलर बाहर की तरफ आएगा तो अंदर की तरफ से हमारा साफ रहना चाहिए बाहर की तरफ अगर किनारी आवी जाती है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है यहां से हम यहां से कॉलर के फंदे जो बटन पट्टी है उसको हम ऐसे ही रहने देंगे यहां से फंदे उठाएंगे देखिए यह हमें जो यह देखिए यह हमें चेंसी दिख रही है जहां जहां से फंदे हमने उठाते हुए जाना है एक एक फंदा उठाते हुए जाएंगे देखते हैं कितने फंदे हमारे होत तो मैं सारे फंदे उठा लेती हूं फिर आगे आपको बताती हूं कि कैसे बिनाना है अब देखिए फ्रेंड्स यह मैंने फंदे अपने पूरे कर लिए हैं मतलब कि हमारे पास जो है 66 फंदे हैं 66 फंदों का अब हमने सीधे सीधे ही बुनते जाना है कैसे बुनना है देखिए इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे यहां से यह वाला स्टेच उठाएंगे यह देखिए जहां से हम जहां से हम यह वाला स्टेच उठाएंगे और इसको बनाएंगे मतलब कि एक-एक फंदा हमने बढ़ाते हुए जाना है दोनों तरफ से एक-एक फंदा हमें बढ़ाना है तो हमारा जो कॉलर है वो अच्छे से बनेगा ऐसे ही एक-एक फंदा हमें दोनों तरफ से बढ़ाते हुए जाना है और बगकी सारी सलाई हमारी सीधी बनेगी अब देखे जैसे हमने यहां से एक-फंदा उठाया और बनाया वैसे ही हमें इस साइड से भी एक-फंदा उठाना है और बनाना है ऐसे ही करते हुए हम जितना चोड़ा आप कॉलर चाहते हैं उतना चोड़ा बना लीजिए एक फंदा इस तरफ से और एक फंदा इस तरफ से बढ़ाते हुए देखिए फ्रेंड्स यह हमारा कॉलर जो है बनके कंप्लीट हो गया कॉलर मैंने अपनी पहले वाली वीडियो में भी बना करके दिखाया है कि कैसे कॉलर बनाया जाता है तो दूसरी बार मैंने आपको बता दिये कि कॉलर हम बच्चे के इस फंदा बढ़ाते हुए जाना है और इस तरफ से भी एक एक फंदा बढ़ाते हो जाना तो हम आप जितना भी चुडाई में कॉलर बनाना चाहते हैं उतना आप बना लीजिए तो यहां से हम जो है फंदों को बंद करेंगे देखे दो का एक किया फिर से इस फंदे को इसमें लिया और दो का फिर से एक बना दिया ऐसे ही करते हुए हमने यह सारे फंदे अपने बंद कर लेने देखे फ्रेंड्स यह सारा हमारा जो है सभी फंदे हमने यहां से बंद कर लिए अब भी हमें यहां से इस बाले धागे को हम यहां से काट देंगे और इसे देखे यह हमारा जो कॉलर है ऐसे आएगा यह देखे ऐसे बनेगा यह कॉलर हमारा जो है बन के रैडी है इस दाग्य को हम अंदर की तरफ ऐसे क्रोशिय से अंदर की तरफ करेंगे तो ये कॉलर हमारा बन के रेडी है और फ्रोक भी हमारी बन के तैयार हो चुकी है देखिए ये हमने आर्म्स बनाई है देखिए फ्रेंट्स एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूं कि आपको जब भी बड़ा इस से बनाना है तो आपको जो आम होल की कटिंग है यहां से ज़्यादा फंदे बंद करने है सबसे पहले और यहां से भी फंदों को गटाना बढ़ाना है वो हम ज़्यादा ही करेंगे अपने नाप के हिसाब से जितना हमारा बच्चा है उसी नाप के हिसाब से हम यहां पे यह बली चीज जो है बनाएंगे तो यह कॉलर भी बनके तयार है और हमारा जो है आर्म्स भी बनके रेडी है और हमारी जो फ्रोक है वो बिलकुल रेडी है हमारी पहनने के लिए इस कॉलर को चाहें तो आप यहां से बढ़ाईए फंदों को नहीं बढ़ाना चाहते तो आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं देखिए यह बटन हम ऐसे लगा लेंगे और हमारी फ्रोक जो है बनके विलकुल तयार है थैंक यू बरी मच